Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है Candle wax reading, बट ये है पेपर के ऊपर, ठीक है। कहीं ना कहीं पे हम जानते ही है candle wax readings, sand wax reading, sand readings मैंने किया है इससे पहले, टर्किश कॉफ़ी कप रीडिंग्स मैंने किया है, क्यूब्स किया है, ठीक है, it's one of form of dice, definitely runes किया हुआ है। तो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि नए नए टेक्निक से आपको मैं क्लैरिफाई कर पाऊँ, आपको मैं गाइडेंस दे पाऊँ, तो ये एक तरीका है, ठीक है। तो इससे भी, इसके बाद भी और भी सरप्राइजेस आपके लिए वेट कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप चैनल को देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। आज के जो विषय है वो है आपके पार्टनर का बिग डिसीजन, Final Decision. इससे भी पहले मैंने किया था but that was on water, आज मैंने पेपर के ऊपर किया है, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं। Timeless रीडिंग है, जेंडर न्यूट्रल रीडिंग है, मेल फीमेल सभी लोगों के लिए है, तो आप इसको कभी भी देख सकते हो, किसी के लिए भी देख सकते हो, चाहे आप रिलेशनशिप में हो, नो कॉन्टैक्ट में हो, कोई भी सिचुएशन पे हो तो आप देख सकते हो। तो let's start it guys, and comment में ज़रूर क्लेम कीजिए रीडिंग को। अभी आप अपने पर्सन के बारे में फोकस कीजिए, ठीक है। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर उनके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं और उनका बड़ा कदम क्या होगा, बड़ा डिसीजन क्या होगा। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction. Hmm basically आपके इंसान जो है ना, अभी का एनर्जी मैं यहाँ पे इस तरह से देख रही हूँ। यस, ये एक देखो, एक सर्कुलर शेप यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, right, it's like a circular shape. तो कहीं ना कहीं पे ये इंसान, ठीक है, आपके साथ रिकनेक्ट करना चाहते हैं। आपके इंसान है बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड और इनकी आंखें बहुत प्रोमिनेंट है। कहीं ना कहीं पे मैं इनकी एनर्जी देख पा रही हूँ, ये काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, कहीं ना कहीं पे ये जो है ना बहुत ऐसे इंसान हैं, थोड़ा सा गुस्सैल, थोड़ा सा टेम्पर हाई करने वाले इंसान। इनके आईब्रोज बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होंगे। ये मैच्योर भी है काफ़ी ज़्यादा। इनके बाल में थोड़ा सा ग्रेइश बाल हो सकते हैं इनके, तो ठीक है, ऑल राइट। अभी जो मैं देख रही हूँ ये गुस्से में भी है बहुत ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि इनको लग रहा है कि इनके मतलब आपके बिना इनके ज़िंदगी ना पूरी तरह से, जिस तरह से होता है ना कि महलों में अगर कोई नहीं रहता तो कितना ज़्यादा सूनापन वहाँ पे होगा, तो इनकी दिल एक महल की तरह है, बहुत ज़्यादा सूनापन अभी आ चुका है, ठीक है। और ये तभी जाके पूर्ण हो पाएगा जब आप उनकी ज़िंदगी में कदम रखोगे। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप के वजह से बहुत प्रॉब्लम्स हुए हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हुए हैं और कहीं ना कहीं पे मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि गलत फहमियाँ भी आपके इंसान आपके बारे में रखते हैं। मिसअंडरस्टैंडिंग है बहुत ज़्यादा। चाहे आप लाख गुना भी कोशिश कर रहे हो ना, कुछ लोग इनके दिमाग से नहीं निकल पा रहे। यहाँ पे एक लीफ फॉर्मेशन हो रहा है, देखो यहाँ पे एक पत्ता फॉर्म हो रहा है, राइट। इसका मतलब क्या है इस रिलेशनशिप में, इस संबंध में थ्री यहाँ पे फॉर्म हुआ है, थ्री। कहीं ना कहीं पे यहाँ पे देखो ये इंसान जो है ना, इस रिश्ते को जिस तरह से अगर पत्ते ही नहीं हैं तो पूरी तरह से क्या होता है, जो पेड़ है वो तो मर ही जाएगा ना, क्योंकि पत्ता जो है वही खाने का काम करता है, ठीक है। पेड़ का जो न्यूट्रिशन वो पत्ते से ही आता है। तो डेफिनेटली इस रिलेशनशिप में ये इंसान जो है ना, इस रिलेशनशिप को कायम रखना चाहते हैं, ऑफ कोर्स। हाँ, ये इंसान बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग कर रहे हैं। आपको लग रहा है ये इंसान हमेशा पैसे के पीछे, yes it's there, but this person ना is very crazy towards money, क्योंकि इनको लगता है यहाँ पे V T something is forming, Y इनको लगता है कि पैसे से स्टेबिलिटी आता है, ठीक है, पैसे से मजबूती आता है, स्ट्रेंथ आता है, इवन इनके मन की शांति भी आता है। यहाँ पे जो शेप बन रहा है ये एक तरह का एक डॉल्फिन का फेस बन रहा है। ये जानते हैं कि आप कितना चुलबुले हो, आप कितना फ्रेंडली हो, आप बहुत ज़्यादा हंसमुख हो, तो यही चीज़ ये मिस कर रहे हैं। अगर ये आपके साथ अभी बात नहीं कर रहे हैं या कम बात कर रहे हैं तो आपकी जो सादगी है, आपकी जो खुशबू है, आपकी जो फ्रेगनेंस है, एक एक्स्ट्रा लेवल पे है, तो वो ये मिस कर रहे हैं। This is taking the shape of a dolphin. कहीं ना कहीं पे मैंने जो भी लेटर्स बोले हैं इम्पॉर्टेंट हो सकता है। Okay, all right. Water sign के हो सकता है आपके person, Cancer, Pisces and Scorpio. All right, ये इंसान आपसे यही कहना चाहते हैं कि आप थोड़ा उनका इंतज़ार करो, ये आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे, ये आपके ज़िंदगी में एक कंफर्मेशन देना चाहते हैं। इवन जब भी ये काम करते हैं ना, यहाँ पे देखो एक पेंटाकल फॉर्म हो रहा है, ठीक है, डायमंड फॉर्म हो रहा है। डायमंड का मतलब है अगर टैरो कार्ड्स अनुसार जाए तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है। कहीं ना कहीं पे ये आपसे कहना चाहते हैं कि आप इनके इंतज़ार करते रहो, ठीक है, और इनको भूल मत जाओ आप, ठीक है। अगर आप इनसे गुस्सा भी हो तो इनको आप सामने ही बोल दो, लेकिन इनको भूलना नहीं है। ये किसी के साथ भी आपको देखना नहीं चाहते, किसी के साथ आप रिलेशनशिप में चले जाओ ये बर्दाश्त नहीं कर सकते।
मुझे लग रहा है आपके पर्सन आधा तो बहुत ज़्यादा रिच है या वेल टू do family से बिलोंग करते हैं, इसलिए काफ़ी ज़्यादा पैम्पर्ड है। यहाँ पे इलेवन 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 बहुत प्रोमिनेंट है, बहुत ज़्यादा। One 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 nineteen twenty eight ten can be the date of birth. बाकी सारे साइंस के लिए है, फिर भी मैंने आपको बताया। देखो, जनवरी महीना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है या नवंबर महीना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे देखो एक फॉर्म हो रहा है डॉग का, डॉग शेप फॉर्म हो रहा है। अगर आप इस तरह से देखो तो इसके आगे ये इंसान जो है आपको मानते हैं कि आप इनके लिए बहुत ज़्यादा लॉयल हो, ऑनेस्ट हो, केयरिंग हो, अफेक्शनेट हो, लेकिन ये अभी अफसोस ये कर रहे हैं कि काश वो इतना ज़्यादा डेडिकेशन आपको दिखा पाते, आपके लिए कुछ कर पाते, लेकिन इनकी भी कुछ मजबूरी थी, इनकी भी बहुत ज़्यादा ओवर एम्बिशियस टेंडेंसी, जो बहुत ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक टेंडेंसी इनको आपसे, ठीक है, जुदा कर दिया, ठीक है। फिर भी ये इंसान आपको भूल नहीं पाए हैं। अगर आपको लगता है ये इंसान आपको भूल चुके हैं, no, it's not like that. अगर हम इस तरह से देखें, ये एक शेप बन रहा है, something shape is being formed, it's like a face, ठीक है। बहुत नेगेटिव एनर्जीज है आप दोनों के आसपास। यहाँ पे ए लेटर फॉर्म हुआ है, ए वाई आई एच, एक पेड़ जिस तरह से प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। यहाँ पे घने बादल भी है। एक्वेरियस, जेमिनाई, लीब्रा हो सकता है आपके पर्सन। आपके पर्सन हल्का महसूस करते हैं सिर्फ आप ही के साथ। जिस तरह से गर्मी के बाद बारिश आता है और सब लोग को रिलीफ मिल जाता है, पेड़ पौधे को ऑटोमेटिकली नेचुरली पानी मिल जाता है। तो ये इंसान चाहते हैं इस रिलेशनशिप में ना एक नेचुरल फ्लो मेंटेन हो, कोई झंझट ना रहे, कोई इंटरफेरेंस ना करे। अगर आप ऑलरेडी शादीशुदा हो, हो सकता है कि आपके ससुराल वाले, इनके घर वाले, आपके घर वाले बहुत इंटरफेरेंस करते थे, ऐसा हो सकता है। मुझे लग रहा है मतलब गिफ्ट या कुछ एक्सचेंज को लेके कुछ हुआ था शादी के वक्त। अगर ऑलरेडी आप शादीशुदा हो या अगर आपका शादी इस इंसान से रिश्ता पक्का हो चुका था, कहीं ना कहीं पे ये इंसान आपसे छुपाए थे कुछ चीज़। ये इंसान के मुझे दिख रहा है ये जिम में जाते हैं, बहुत फिट रहते हैं यार, बहुत अच्छा अच्छा शेप्स आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखो symbol of peace is coming. ये इंसान शांति चाहते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं पे सुकून आपके साथ मिलता है इनको।
अगर आपको लगता है ये इंसान दूसरा रिलेशनशिप में भी चले गए होंगे ना, तो आपके जैसा अनोखा रिलेशनशिप उनको कहीं नहीं मिलेगा। This is a love heart which is formed again. ये कभी कभार ना जब भी आपको मिस करते इवन रोते भी है। I do feel like that. यहाँ पे इन्फिनिटी सिंबल आ रहा है। ये रिलेशनशिप को कोई आगे बढ़ने से नहीं रोक सकता। इनके Final Decision देख लेते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताइए इनके Final Decision किस तरह से होंगे। टेन मुझे यहाँ पे दिखा, we victory, ठीक है, फैसला आपके फेवर में जाएगा। प्लीज़ बताइए इनका आखिरी डिसीजन क्या होगा, आखिरी फैसला क्या होगा। हम्म, जो मुझे यहाँ पे, यहाँ पे महसूस हो रहा है ना, यहाँ पे देखो किसी का पैर आ रहा है, यहाँ पे आप खुद देख रहे हो किसी का शू है, यहाँ पे पैर है। तो एक्शन ये इंसान जो है ना ये डेफिनेटली लेंगे, ठीक है, इंसान डेफिनेटली एक्शन लेंगे, आपके फेवर में लेंगे। एंड वो हो सकता है विद इन टेन डेज हो, टेन वीक्स हो, ठीक है। Month of October can also be important for you. अभी हम देखेंगे, इसको वेरीफाई करेंगे, थोड़ा देख लेते हैं इसमें से कुछ स्पेशल शेप्स आया है तो। A is there, I is there, okay. Hmm. I do feel this is the lake, this is the action oriented thing. यहाँ पे देखो यू आ रहा है, union. This is like you know what, यहाँ पे ओपनिंग हो रहा है कुछ। अगर आप ब्लॉकेज में हो, मतलब कुछ कुंडली में ब्लॉकेजेस है, उनके कुंडली में ब्लॉकेजेस है, तो ये हटने वाला है। जो कंफ्यूजन के बादल है वो हटेंगे definitely. Okay, so let me see with the cards. इसको हम साइड में रख देते हैं गाइस, ठीक है। हम्म। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में क्या आने वाला है, उनके पर्सन क्या आखिरी फैसला लेने वाले हैं। मैच्योर मैन, ये मैच्योरिटी के साथ मैंने आपको बताया था ये इंसान के ग्रे कलर के हेयर हो सकते हैं, कुछ greyish. Five stands for communication, Mercury, तो डेफिनेटली आपके तरफ कम्युनिकेशन आ सकता है। Court house twenty three, again it comes to five, so double five triple five हो सकता है कि आप देखो कहीं ना कहीं पे मैंने ये भी आपको बताया था कि टेन आ रहा था, so five plus five goes to ten also. Court house हो सकता है कि इनके कुछ मामले हैं, मुकदमा हो सकता है कोर्ट में चल रहा हो, या कुछ इनके एक्स वाइफ रिलेटेड कुछ हो सकता है। फैमिली मैंने आपको बताया था कुछ हो सकता है रिलेटेड। ट्वेंटी फोर इंपॉर्टेंट डेट, इन्होंने आपके दिल चुरा लिया, जो भी हो बोले।
तुम दिल की धड़कन में रहते हो रहते हो। देखो डेफिनेटली इनकी ज़िंदगी death card this is a new situation so of course जो आपको लग रहा है कि सिचुएशन कभी भी चेंज नहीं होगा no it will be there so it will be a new situation yes great fortune मैंने आपको बताया था आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है गोल ओरिएंटेड है मेटेरियलिस्टिक है, पैसा कमाने के चक्कर में उन्होंने ऐसा किया। लेकिन इनको ये पता नहीं था कि आप ही इनके लिए इतना लकी सिंबल हो। जो लकी जो है ना, उनको उन्होंने खो दिया, इनको लगता है, देखो गिफ्ट ठीक है? I told you guys कि this person is gonna gift लेके मैंने आपको ये भी बताया था। गिफ्ट लेके भी कुछ इश्यूज़ हुए हैं। ठीक है, ये क्या हुआ है आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना। बट ये इंसान आपको मानते हैं कि यूनिवर्स की तरफ़ से आप इनके लिए एक गिफ्ट हो। सो ऑफ़ कोर्स इस house so house becomes a stability of course तो ये इंसान के जो आप देख रहे हो ना फीलिंग्स यहाँ पे कोई भी नेगेटिव कार्ड नहीं है। थीफ जो आया यहाँ पे रियल थीफ नहीं है। इन्होंने आपके दिल को चुराया है और कुछ नहीं। या इन्होंने ये हाइड किया था कि इनके कोई फैमिली है, ये भी हो सकता है। ऑलराइट बट वो अगर उन्होंने हाइड भी किया होगा तो आपको जान के जब दुख हुआ होगा, इनको भी रियलाइज़ हुआ होगा कि इनको आपको पहले बता देना चाहिए थे। ठीक है? बट इनके सोच काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हुए हैं। बट ये ज़िद्दी बहुत ज़्यादा है। सोचते सोचते ये बहुत लेट काम करते हैं। So this is where I am ending the reading guys. I hope you like it. So if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness and will expose darkness.